थप्पड़ से डर नहीं लगता मम्मी, oats से लगता है। <laughs> मेरी टेन ईयर्स की डॉटर मुझे ये डायलॉग मारती है जब भी मैं उसे oats खाने के लिए कहती हूँ। Hello home cooks, welcome back to veg Desi Aromas. Friends, आप में से किस किस के साथ ऐसा होता है कि जब भी हम बच्चों से कहते हैं या हम खुद भी सोचते हैं कि oats खा लो तो एक बहुत ही बोरिंग ब्रेकफास्ट की पिक्चर क्रिएट हो जाती है, और अगर कह दें कि साथ में sprouts भी खा लो तो तो बस पूछो ही मत। Friends, today we are back with another recipe in our health is wealth series, जिसमें मैं एक बहुत ही यमी और ऑब्वियसली healthy वर्जन लाई हूँ McDonald's McVeggie स्टाइल burger का, जिसे हम बनाएंगे विदाउट आलू, without maida, using oats and sprouts. तो चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। बट उससे पहले वही इम्पॉर्टेंट काम, अगर आपने वेज देसी अरोमास को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि सभी वीडियोस के अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। चलिए अब कुकिंग स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस burger की टिक्की बना लेते हैं। उसके लिए हमें चाहिए one and half cup sprouts, one cup roll oats, chop किए हुए Onion, Carrots, उबले हुए मटर, कॉर्न, कुछ मसाले। इन सभी Ingredients की डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सबसे पहले हम एक मिक्सी के जार में sprouts और oats को डालेंगे और इसे पीस लेंगे टू अ पेस्ट। फ्रेंड्स, ये बहुत स्मूथ पेस्ट नहीं चाहिए, हमें एक दरदरा पेस्ट चाहिए, समथिंग लाइक दिस। अब एक कुकिंग पैन में या कढ़ाई में हम वन टीस्पून ऑलिव ऑयल गरम करेंगे और उसमें Onion डाल के उसे सौटे करेंगे for around thirty to forty seconds. Onions को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा सौटे करना है उसका कच्चापन दूर करने के लिए। फिर हम इसमें कैरेट्स ऐड करेंगे और उन्हें भी सौटे करेंगे for around ten to twenty seconds. उसके बाद हम इसमें बॉईल किए हुए मटर के दाने और कॉर्न्स डालेंगे और उसे अच्छी तरह मिक्स करके चलाएंगे फॉर अनदर थर्टी सेकेंड्स। फिर हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे और उन्हें अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इस पूरे मिक्सचर को कुक करेंगे फॉर वन मिनट। फ्रेंड्स, यहाँ भी कुकिंग का बेसिक पर्पस वेजिटेबल्स को गलाना नहीं है, बस उनका एक कच्चापन दूर करना है। One to two minutes later हम इसमें पिसा हुआ oats और sprouts का मिक्सचर ऐड करेंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इस मिक्सचर को हम अराउंड वन मिनट के लिए कुक करेंगे और उसके बाद फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, हमने अब तक सारी कुकिंग मीडियम फ्लेम पे की है। जब ये मिक्सचर ठंडा हो जाएगा तो हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे फ्रीज़र में रख देंगे सेट होने के लिए फॉर अराउंड फिफ्टीन मिनट्स। अगर आपके पास टाइम है, आपको काफ़ी देर बाद बनाना है, तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं for thirty minutes to forty five minutes.
Friends, now the mixture is cold और अगर आप इसे टच करेंगे, स्पून से चलाएंगे तो आपको दिखेगा ये फर्म हो गया है। अब इसकी टिक्कियाँ बनाना इजी होगा। हम अपनी पाम को ग्रीस करेंगे और उसमें एक बड़ा टेबल स्पून ऑफ मिक्सचर डालेंगे और उसकी, उसको रोल करके एक टिक्की की शेप देंगे। फ्रेंड्स, फ्रिज में रखने का रीज़न सिर्फ यही था कि हमने कोई भी फ्लावर इसमें यूज़ नहीं किया है फॉर बाइंडिंग, ना गेहूं का आटा, ना मैदा, ना बेसन। तो फ्रिज में रखने से वो थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा, सब चीज़ें एक दूसरे को एब्जॉर्ब कर लेंगी और टिक्की भी इजीली फॉर्म हो जाएगी। अब हम एक मिक्सिंग बोल में वन टीस्पून कॉर्नफ्लावर और वन टीस्पून बेसन लेके उसमें पानी डाल के एक स्लरी बनाएंगे इस तरह से, और इस स्लरी को जो हमने टिक्की बनाई थी उस पर कोट करेंगे। फ्रेंड्स, ये टिक्की का मिक्सचर बहुत डेलिकेट है, तो I suggest आप किसी स्पैचुला या कोचे के ऊपर इसे रखें और फिर इसे डिप करें। उसके बाद हम इसके ऊपर पाउडर्ड oats को कोट करेंगे और फिर एक नॉन स्टिक पैन पे हाफ टी स्पून ऑयल डाल के इस टिक्की को कुक करेंगे। इन द सेम वे हम सभी टिक्कियों को रोल करके स्लरी में कोट करके oats लगा के कुक करेंगे। फ्रेंड्स, इन टिक्कियों को मीडियम से लो फ्लेम पे कुक करना है और अराउंड फाइव मिनट्स बाद इन्हें फ्लिप करके चेक करेंगे। देखिए कितना ब्यूटीफुल गोल्डन ब्राउन कलर आया है। अब हम बैक साइड में भी इसी तरह हाफ हाफ टी स्पून ऑयल्स लगा के इन टिक्कियों को कुक करेंगे और आप देखिएगा किस तरह एकदम करारी क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन कलर की ब्यूटीफुल टिक्कीज बन के आएंगी। सी फ्रेंड्स, ये टिक्कियाँ दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। इसे कुक करने में हमें अराउंड टेन मिनट्स लगे हैं। ये देखिए कितनी ब्यूटीफुल, कितना प्यारा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। बस अब टिक्कीज आर रेडी। अब हम burger असेंबल कर लेते हैं। हेयर I have cook किए हुए बंस, बच्चों के लिए चीज़ स्लाइसेस, हमारी patties, sliced onion, carrots, cucumber और थोड़े से लेट्यूस लीव्स। फ्रेंड्स, यहाँ पे मेयोनीज़ का मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ for two reasons. First of all तो वी आर वेजिटेरियंस, तो हम मेयोनीज़ खाते नहीं हैं, and secondly because of calorie content. तो मेयोनीज़ की जगह मैंने क्या किया है, एक बोल कर्ड ली, उसे छन्नी या मसलिन क्लॉथ के ऊपर रखा ताकि उसका सारा पानी निकल जाए और वो एकदम थिक हो जाए, और फिर उसे अच्छे से बीट कर लिया और homemade eggless healthy version of mayonnaise is ready. Finally let us assemble our burger. जो बेस लेयर है उसके ऊपर लगाई टमाटो केचप। अगर आप डाइट पे हैं तो टमाटो केचप स्किप कर सकते हैं। उसके ऊपर टिक्की, फिर टमाटो के स्लाइसेस, अनियन के स्लाइसेस, क्यूकुम्बर के slices, top it up with a slice of cheese. Again मैंने अपने burger में चीज़ स्लाइस नहीं लगाया था, ये मेरे बच्चों के लिए burger है।
उसके ऊपर लेट्यूस का एक लीफ और फाइनल लेयर पे हमारी low calorie super healthy mayonnaise या फिर हमारी आम भाषा में हंकर।
And ta-da!
Our healthy and yummy burger is ready, बिल्कुल McVeggie style. Friends, my kids love this burger, trust me, and उनमें उन्हें पता ही नहीं चला कि इसमें oats हैं या इसमें sprouts हैं। It's a very healthy way to make your kids eat this one. Friends, जल्दी से ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। जल्दी ही मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।